पल्स ग्रूप स्कैम एक बार फिर चर्चा में है इसमें अब एक नया मोड आ गया है क्योंकि फरजी डॉक्यूमेंट्स के आधार पर डायरेक्टर बनाने एवं बिना पते के सत्यापन के उस पते पर एक्स्ट्रा ओर्डिनरी जनरल मीटिंग कराने के मामले में वीजिलिंस बयूरों ने पंजाब से एक चार्टर अकाउंटेंट को गिरफतार किया है आरोप है कि लुध्याना निवासी सीए जस्विंदर सिंग डैंग ने कमपनी के पेपर्स में उस पते पर एक्स्ट्रा ओर्डिनरी जनरल मीटिंग को होता दिखाया है जो पता पिछले साथ आठ साल से बंद है इसके साथ ही फर्जी डाक्यूमेंट्स के आधार पर तीन डैरेक्टर्स को भी कमपनी में शामिल कराने का आरोप सीए पर हैं विजिलिंस विभाग में धारा 406, 420, 465 और 471 जैसी धाराओं के अंतरगत उन्हें गिरफतार किया है आपको बता दे पल्स एग्रोटेक प्राइबेट लिमिटेड पर 5 करोड निवेशकों का 50,000 करोड रूपे से भी ज्यादा पैसे के हड़प करने का आरोप है चार्टेड अकाउंटेंस की गिरफतारी से जुड़ी इस तरह की खबरों का मिडिया में आना CA जैसे प्रोफेशन की साख के लिए एक बड़ा धक्का है जो लगातार ही CA प्रोफेशन पर सवाल खड़े करता है CA से जुड़ी ऐसी ही तमाम खबरों के लिए The CA Pulse को सब्सक्राइब करें और सभी चार्टेड अकाउंटेंस में जागरूपता के लिए वीडियो को शेयर करें